आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपको फेस्बुक पर इस टाइप की एरर आ रही है ट्रबल लोडिंग टैप टू रिट्राए तो इसे कैसे ठीक करें तो इसके लिए फेस्बुक एप से बहार आईए उसके बाद अपने फोन की सेटिंग्स को ओपन करिए और फोन की सेटिंग्स ओपन करके नीचे आईए नीचे आकर एप्स पे किलिक करिए एप्स पे किलिक करके उपर आएगा मैनेज आप्स मैनेज आप्स पे किलिक करिए और आपके फोन में ये app manager या फिर app management के नाम से हो सकता है हमारे फोन में है manage apps के नाम से तो जिस नाम से आपके फोन में ये option आएगा इस पे click करिए अब आपके फोन के सारे app आ चुके हैं अब यहाँ पर नीचे scroll करिए नीचे आकर यहाँ पर आएगा facebook facebook पे click करिए और click करके ऐसा page आएगा यहाँ पर आने का दूसरा तरीका है आप facebook के icon पे एक से दो second click करके रखिए click करके रखेंगे तो यहाँ पर आएगा app info app info पे click करिए और इस तरीके से आप यहाँ पर आ सकते हैं अब नीचे force stop पर click करिए उसके बाद ok करिए उपर आएगा storage या फिर storage usage इस पर click करिए और उसके बाद आएगा नीचे clear cache या फिर अगर आएगा clear data तो इस पर click करिए उसके बाद आएगा clear cache इस पर click करिए और अब ok करिए और आपको data clear नहीं करना है ये करने से आपका account logout हो जाएगा तो clear cache करके back आईए और अपने phone की settings में यहाँ पर आएगा SIM card and mobile data या फिर mobile network इस पर click करिए उसके बाद जिस sim का internet आप चला रहे हैं उस sim पर click करिए यानि कि sim 1 का net चला रहे हैं तो sim 1 पर click करिए अगर sim 2 का net चला रहे हैं तो sim 2 पर click करिए हम click करेंगे sim 1 पर उसके बाद आएगा access point names इस पर click करिए और नीचे आएगा reset reset पे किलिक करिए और उसके बाद आएगा reset default APN settings completed अब यहां से back आजाईए उसके बाद अपने phone को restart करिए phone को restart करने के बाद अब चेक करिए आपको facebook पर इस तरीके की कोई error नहीं आएगी तो इस तरीके से इस problem को ठीक करें अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें